Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
अब एक क्वेश्चन कहता है हमें फिल इन द ब्लैंक्स करने को। जो स्टेटमेंट है वो है surface tension decreases with increase in, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि जो हमारे पास Surface tension है वो है क्या। वो एक प्रॉपर्टी है ऑफ अ लिक्विड, यानी कि एक लिक्विड की property that allows it to resist an external force. ठीक है, ये एक प्रॉपर्टी है लिक्विड की जो अलाउ करती है उसको एक एक्सटर्नल फोर्स को रेजिस्ट करने के लिए, जो बेसिकली होते क्यों हैं, due to cohesive nature of water molecules. ठीक है, cohesive nature of water molecules क्या होता है कि ये वाटर मॉलिक्यूल्स में क्या होता है, एक अट्रैक्टिंग एबिलिटी होती है बाकी मॉलिक्यूल्स के लिए। ठीक है, तो सरफेस के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनमें क्या होता है कि वो मॉलिक्यूल्स नीचे की तरफ अट्रैक्टेड होते हैं बाय नेबरिंग मॉलिक्यूल। ठीक है, और ऊपर की तरफ इनके पास कोई फोर्स नहीं होता, कोई कोहेसिवनेस नहीं होती है। ठीक है, तो एक ये प्रॉपर्टी होती है टू रेजिस्ट करना एक एक्सटर्नल फोर्स की। तो अगर हम एक फैक्टर कंसिडर करें टेम्परेचर, तो हमारे पास टेम्परेचर में क्या होगा कि मॉलिक्यूल जो हैं वो फार अपार्ट होंगे। मतलब कि पहले क्या था हमारे पास, हमारे पास मॉलिक्यूल्स जो थे वो ऐसे थे एक सरफेस पर। ठीक है, अब वही बीकर में हमारे पास जो मॉलिक्यूल्स हैं सरफेस पर वो हो जाते हैं फार अपार्ट। तो इसीलिए हमारे पास जो Surface tension है वो क्या हो गई, डिक्रीज हो गई। इसीलिए Surface tension जो है वो डिक्रीज करती है विद इंक्रीज इन टेम्परेचर।